रोड आवागवन का प्रमुख जरिया है, सडक अच्छी हो तो यात्रा आसान हो जाता है और तूटी हो तो यह मुश्किल भरा सफर बन जाता है बिहार में बहार देखना हो तो कभी एनच असी पर चले आईए साहब, रोड पर ऐसा आनंद आएगा कि लक्षमन जूला को भूल जाएंगे सही सलामत घर पहुँच गए तो आपको शाबाशी मिलेगी, वरना हॉस्पीटल में तो जगह मिल ही जाएगी अपनी राजनिती चमकाने वाले नेताओं को आम जनता की कोई फिक्र नहीं है, इन्हें वोट दीजिए, उपहार के तोर पर गड़ा भरा रास्ता मिलेगा चौकिये नहीं ये कोई गाउं की पकडंडी नहीं, बलकि जारखन और पस्चिम बंगाल को जोरने वाले रास्त्रिय उच्पत का हाल है भागलपूर से मिरजा चौकी तक कुल 60 किलोमीटर तक वाहंचालक भगवान का नाम लेकर जाते हैं एसी कमरे में बैठ कर योजना बनाने वाले मंत्री और हुक्मरान को जनता का दर्द नहीं दिखता है तभी तो दो राजियों को जोरने वाले एनेज पर गड़ों की भरमार है कहीं पूरी तो कहीं आधी सडक कट चुकी है देखिये सुसासन की सरकार के मुख्या किस तरह जान हथेली पर लेकर लोग गड़े भरे जरजर रास्ते से आ जा रहे हैं तरब जहां बिहार में चकाचक सडके बनाई जा रही हैं वहीं दूसरी ओर कई ऐसी सडक है जो अभी भी इंतजार कर रहा है कि कोई इसे बना दे मैं इस बक्त मौझूद हूँ भागलपूर जिले के एनेज असी के नजदीक का यह इलाका है आप देख सकते हैं कि रोड की क्या हालत है जहां कहीं भी आप देखेंगे तो यह पूरी तरह गड़े में तबदील हो गई है यहां से आप आगे जाएंगे तो यह मिर्जा चोकी यहनकी जारखंड को यह जोडता है वहीं दूसरी ओर यह मुंगेर की ओर भी चला जाता है भागलपूर से जब आप निकलेंगे तो तमाम जगहों पर आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे तो रास्ता कुछ हैसा ही नजर आएगा कहीं साइड से कटा हुआ है कहीं बीच से कटा हुआ है और कहीं पूरी तरह गाइब है पत्थर निकल के बाहर आ चुके हैं महतुपूर या एनेज असी है कई साल गुजर गए लेकिन अभी तक किसी की नजरे इनायत नहीं हो रही है न तो यहां के सांसादी से देख रहे हैं और नहीं विधायक अगर हम बात करें सुसासन की सरकार की जिसमें मुख्यमंत्री ये दावा करते हैं कि सभी जगों पर रोड का काया कल्प हो रहा है अगर रोड का काया कल्प हो रहा है तो इस रोड की ऐसी स्थिति क्यों बनी हुए आखिर इसके लिए जिमेदार कौन है अभी बारिस का मौसम नहीं है तब लोग जो है यहाँ पर किसी तरह आ जा रहे हैं लेकिन जब बारिस यहाँ पर होती है तो घुटने भर से ज्यादा पानी और कीचर जम जाता है जिसके कारण लोगों को आने जाने में परिसानी होती है और जो बरे वाहन है यात्री वाहन वो इधर से गुजरना नहीं चाहते हैं क्योंकि यह रोड लगातार जो है बत से बत्तर हालात में है मह 46 किलोमीटर की दूरी है और इसे तै करने में लगभग 3-4 घंटे का वक्त लगता है इसके समद में कई बार यहां के लोगों ने समदित पता अधिकारी है और जो जनप्रतिरती हैं उनसे सिकायत की है लेकिन कोई इसकी और ध्यान नहीं दे रहे हैं ना कोई देखने वाला है और ना कोई सुनने वाला लिहाज आब लोग यह कह रहे हैं कि हम लोग जो vote देते हैं आप इसके पहले सोचेंगे कि आखिर vote क्यों दे क्योंकि vote देने के बाद हम लोग अगर इस तरह के टूटे road पर हम दिखा रहे हैं कि अगर चलेंगे तो आखिर road ये क्यों नहीं बन रहा है और कब तक ऐसी स्थती बनी रहेगी कुछ लोगों से हम बात करेंगे और आपको यह दिखाएंगे कि आखिर इसकी ऐसी स्थिति क्यों है क्योंकि यहां के लोग ही इसकी सची तस्वीर बया करेंगे इतने दिनों से रोग कि इसी स्थिति है? यह कम से कम 10-15 ब्रस से है कौन सा जगा है यह? यह एंगलिज परका है फरका कहां सरो कहां तक रोग जाती है? यह मुंगेर से मिर्जाचोकी तक गमे बागलपूर के जिरो मइल से? नाय Todos मिर्जा मुंगेर से दोसी दोसी है नेतास हब है, सरकार है, कोई भी मुखमंत्री बनता है तो यहां देखने कलिए नहीं आता है कोई नहीं आता हैинки ना union DC plot hight Road मुखमंतरी के अंदर में तो नएया प्रधान मंतरी के अंदर में हैं यह कितना 80 है है यह बांग इन्हा practically हु ने तो उसके बाद ऐसी इस क्या लट देने के बाद का रुट के लोट के ने आता है कोई नहीं आता है! किसी तरह की इस्तिति भारिज में क्या दिक्कत होता है? सांथर बैठाया कहुंवं है को ने और दैखने आता न भागिरत परशाद मंडल करें से ओ bon मनलोट मर गारी विदर, परशाने में कुछते है, grinding बाहिद अन्हेयर पंडुरेता में तेन गंटर, जब उते हुड़ा जाने हैं, हाग चैने गोचे प्लस बेविक लग जाता है कि दो दो दीन रहना पड़ जाता सामने एंबुलेंस में पसंजर जो होता है परसेंट वह अपना दम तोड़ देता है मगर अपने मंजील तक होस्पीटल नहीं पहुच पाता है ऐसा ही इस रोड का मगर क्या का जाए सरकार को इस पे कोई ध्यान नहीं है मेरा नाम सर आसिस पांडे उर्फ बादल पांडे हुआ घर हमारा घोगा हुआ और मासे ठीक है सर उप चाहिए सुना की जो वाहन चालक है उनका कहना है कि 46 किलोमिटर में लोगों को तीन से चार घंटे का वक्त लगता है और सबसे ज्यादा परिसानी जब यहां से मरी जाते हैं एंबुलेंस के द्वारा तो वो हॉस्पीटल नहीं पहुच पाते हैं और रास्ते में ही उसकी मौत हो जा झालक है और सुना का。